फ्रेंड, देखिए आज हम आपके लिए लाए हैं ये दो कलर का डिज़ाइन। कितना प्यारा लग रहा है, आप देख रहे हैं कितना प्यारा लग रहा है ये। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, बड़ी आसानी से ये बन जाता है। ये देखिए फ्रंट साइड से ऐसा और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। और देखिए फ्रेंड, ये बहुत ही सुंदर लगेगा अगर आप इसको लेडीज़ कार्डिगन या फिर बच्चों के sweater में अप्लाई करेंगे तो ये बहुत ही सुंदर लगेगा। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, उल्टे सीधे फंदों में ये डिज़ाइन बन जाता है बड़ी आसानी से। ये आठ के मल्टीपल फंदों से बनता है, पाँच ये तीन ये, इस तरह से आठ हो गए, पाँच ये तीन ये, पाँच ये तीन ये, इस तरह से आठ के मल्टीपल फंदों में ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। और देखिए इसे बनाना भी बहुत आसान है। और फ्रेंड, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और आइए अब देखते हैं हम इस दो रंग की बुनाई को बनाना सीखते हैं। तो देखिए हमने अपना डिज़ाइन आपको बताने के लिए इसमें 23 फंदे डाले हैं। और देखिए ये सीधी तरफ से है, सीधी साइड से, सीधी साइड से हम पहले दो salaai हम उल्ट सीधी उल्टी और सीधी बुनेंगे। तो सीधी तरफ से सीधी salaai बुननी है। पहली salaai को हम पूरा सीधा बुनेंगे। ये हमने अपनी सीधी तरफ से सीधी salaai को पूरा सीधा बुन लिया। अब उल्टी तरफ से देखिए, दूसरी salaai उल्टी तरफ से पूरी उल्टी बुनेंगे। देखिए हमने उल्टी salaai को अपना उल्टी पूरा बुनकर कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसमें दो कलर का धागा हमने दूसरे कलर का जोड़ लिया है नॉट बांध के। अब देखिए ये सीधे बुनेंगे हम पांच फंदे, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे बुनने के बाद एक फंदा ऐसे ही लेंगे, बुनेंगे नहीं, फिर एक फंदा बुनेंगे सीधा, फिर नेक अगला वाला भी, दूसरा भी एक फंदा ऐसे ही लेंगे, फिर हम पाँच फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे बुनने के बाद में फिर से एक फंदा ऐसे ही लेंगे और एक फंदा बुनेंगे सीधा, फिर एक फंदा ऐसे ही उतार लेंगे, फिर बुनेंगे हम पाँच फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे बुनने के बाद में एक फंदा। अब देखिए उल्टी तरफ से, उल्टी तरफ से हम ये फंदा जो हमने नहीं बुना था इसको ऐसे ही ले लेंगे, नहीं बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे और हम पांच फंदे जो हमने सीधी तरफ से उल्टे बनाए, सीधे बनाए थे, वो इधर उल्टी तरफ से भी सीधे बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे सीधे बनाने के बाद धागा आगे करेंगे, ये फंदा ऐसे ही स्किप कर लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और ये एक फंदा फिर सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और पांच फंदे फिर से सीधे बनाएंगे। तीन, चार, पाँच। फंदे सीधे बनाने के बाद धागा आगे करेंगे और फिर से ये फंदा उतार लेंगे ऐसे ही, फिर एक फंदा बुनेंगे सीधा, फिर धागा आगे करेंगे और ये फंदा ऐसे ही ले लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और पांच फंदे सीधे बना लेंगे। पांच फंदे सीधे बनाने के बाद ये देखिए सीधी तरफ से जो पांच फंदे हमने बुने वो उल्टे बनाएंगे, पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे और ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और ये फिर एक उल्टा बुनेंगे, एक उल्टा बुनने के बाद धागा पीछे करेंगे और फिर ये फंदा ऐसे ही स्किप कर लेंगे। फिर हम पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को ऐसे ही स्किप कर लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा फिर से ऐसे ही उतार लेंगे। फिर से हम पांच फंदे उल्टे बनाएंगे।
पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे और ये वाला ऐसे उतार लेंगे। अब उल्टी तरफ से देखिए, उल्टी तरफ से इस फंदे को ऐसे उतार लेना है और ये फंदे उल्टे बनाएंगे। पांच फंदे जो हैं उन्हें हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, सॉरी धागा पीछे नहीं करेंगे, ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर हम एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर उल्टा बनाएंगे पांच फंदे। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे, फिर से एक उल्टा बनाएंगे, इसको ऐसे ही स्किप कर लेंगे, फिर पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। देखिए फ्रेंड, अब सीधी तरफ से ये जो हमारा बेस मेन कलर जो पहले हमने बुना था उससे हम दो salaai सीधी बुनेंगे, एक सीधी और एक उल्टी तरफ से उल्टी, सीधी तरफ से सीधी। तो ये हम सीधी तरफ से बुन रहे हैं, तो ये सीधी salaai बना रहे हैं। ये पूरी salaai हमें सीधी बुननी है, सारे फंदे बुने जाएंगे। जो हमने नहीं बुना था उसे भी हम बुन लेंगे। ये हमने अपनी सीधी salaai बुनकर कंप्लीट कर ली है। अब उल्टी तरफ से पूरी salaai उल्टी बुनेंगे। ये हमने अपनी उल्टी salaai को पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए, ये दूसरी डिज़ाइन डालने के लिए एक फंदा हमने बुन लिया, दूसरा फंदा हम ऐसे ही ले लेंगे, उतार लेंगे, स्किप कर लेंगे और नेक्स्ट बुन लेंगे। फिर से एक ऐसे स्किप कर लिया, फिर हम पांच फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे बुनने के बाद में एक फंदा ऐसे ही ले लेंगे, बिना बुने ही इसको ऐसे ही उतार लेंगे, फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर एक फंदा ऐसे ही ले लेंगे, फिर पाँच फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे बुनने के बाद फिर से एक फंदा ऐसे ले लेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा हम ऐसे ले लेंगे और फिर हम दो फंदे बना देंगे। अब हम उल्टी तरफ से दो फंदे सीधे बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर से एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे, पांच फंदे सीधे बनाएंगे, फिर धागा हम आगे करेंगे और एक फंदा ऐसे ही उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे और फिर से एक उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे और पांच फंदे सीधे बनाएंगे। धागा आगे करेंगे और एक फंदा ऐसे ही उतार लेंगे, फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा ऐसे ही उतार लेंगे और फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा लास्ट का हम सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये फंदा हमने ऐसे उल्टा बनाया था, इसको उल्टा ही बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे और ये वाला ऐसे उतार लेंगे फंदा, फिर हम ये वाला फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, ये वाला ऐसे उतार लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को इस तरह ही उतार लेंगे और फिर से धागा आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। पांच फंदे उल्टे बना दिए, धागा पीछे करेंगे, फिर से ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर से दो फंदे उल्टे बना देंगे। अब देखिए उल्टी साइड से दो फंदे हमें उल्टे बनाने हैं, फिर ये वाला फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर से हम एक फंदा उल्टा, फिर एक बार ये ऐसे उतार लिया जो दूसरे कलर का है, फिर हम पांच फंदे उल्टे बनाएंगे।
पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर से हम एक फंदा उतार लिया, फिर हम पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। पांच फंदे उल्टे कंप्लीट हो गए। अब हम फिर से वो उतारने वाला फंदा ऐसे ही उतार लेंगे जो दूसरे कलर का है, और एक ये उल्टा बुनेंगे, फिर इसको उतार लेंगे और फिर ये वाला लास्ट वाला उल्टा बुनेंगे। अब देखिए फ्रेंड, हमारी डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो गई है। आइए मैं आपको एक लाइन और बुनकर दिखा देती हूँ। ये अब हमें जो हमारा मेन ये वाला कलर है, इसको हमने डाला था पहले, इससे हम पूरी salaai को सीधा बुनेंगे। तो देखिए फ्रेंड, यही डिज़ाइन हमें बार-बार रिपीट करना है और यही रिपीट करेंगे तो ये वैसा ही डिज़ाइन बन जाएगा जैसा कि मैंने आपको दिखाया है इस तरह से। और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, आप देख ही रहे हैं कितना सुंदर लग रहा है। और आप इसे एक बार ज़रूर अप्लाई कीजिए, बहुत ही प्यारा लगेगा।